10 x 32 feet का house design है तो इसका अंदर का जो measurement है यह जो plot मैंने design किया है building का जो design इसका अंदर का जो measurement है 32 x 10 feet का तो 320 square feet का अंदर हमने यहाँ पर design किया है तो start करने से पहले हम यहाँ पर देखिए column यहाँ पर हमने रखा है स्रेप 8 numbers column 32 x 10 का इसका area 32 छोटा जो area है front side में और sorry 10 और 32 side में है ऐसे हमने design यहाँ पर किया है उसके बाद हम यहाँ पर देखिए जो wall है यहाँ पर 7 feet height तक wall इसको हम height पर रखेंगे 7 feet height तक तो one bedroom one kitchen one toilet एंड थोड़ा सा जगा इसके हंदर हमने रखा है तो just आपको एक open area है यहाँ पर add किया है यहाँ पर 2 feet 4 inch height और इसके बाद यहाँ पर 7 feet बाकी देखिए यहाँ पर जो stair area stair हमने ऐसे रखा है तो इसको भी हम दिखाएंगे तो ऐसे simple design हमने क्या है 320 square feet के अंदर हम इसका अंदर थोड़ा सा furniture layout plan भी design करेंगे तो चलिए हम पहले stair कहां से start होगा कहां पर end होगा उसके बादे में बात करते हैं और इसका details हम यहाँ पर दिखाएंगे 3D के 3D design के through final furniture layout plan final furniture layout plan में यहाँ पर देखिए हमने simple design क्या है ऐसे stair का design क्या है इसके नीचे ऐसे जगड़ाएंगा तो front से हम ऐसे जा सकते हैं अंदर तो हो सकते हैं आपको यहाँ पर three side block है तो इसलिए हमने कोई भी यहाँ पर window नहीं add किया है पीछे में एक bedroom left side में एक यहाँ पर toilet यहाँ पर kitchen एक छोटा सा एक open area तो इस stair के नीचे आप एक dining table रखे खाने का जगा add कर सकते है तो simple design यहाँ पर क्या है तो चलिए हम इस design के अ और एक बर हम अपके साथ detail share करेंगे 10 feet by 32 feet अंदर का measurement है ठीक है बाकी जो outer wall है 10 inch का wall नहीं है यहाँ पर 5 inch का wall हमने create क्या है 8 number कलोम के साथ 2D drawing and 3D drawing में जो difference है यहाँ पर आप देख सकते दोनों में तो मैंने जैसे कहा था अंदर में आपको 10 feet मिलेगा बाहर में ज्यादा मिले जहते है अंदर में 10 feet by 32 feet का area है देखिए यहाँ पर हमने जो इतना तक लेंगे 32 feet ठीक है तो strike का design में हमें अंदर में जो मिल रहे है देखे नहीं यहाँ पर पहला जो है बेधर्रूम यहाँ पर उसके बाद टॉयलेट 6 feet by 4 feet का टॉयलेट उसके बाद देखिए यहाँ पर थोड़ा सा जगह मिल जाएगा हमें 5 feet 7 in यहाँ पार distance का एक जगह है उसके बद देखिए यहाँ पार जो 6 feet by 6 feet 1 inch का kitchen उसके बाद य क्योंकि स्ट्रेड जादा रखेंगे स्ट्प तो हमें ज्यादा जगा लग सकते इसले आपके 6-8 इंच तक हाइट रख सकते जो स्ट्रेयर का राइजर का हाइट है ठीक है और भी स्ट्रेफ यहां पर आपड कर सकते हैं तो यहां पर जो में गेट है देखिए 4-0-0-0-0-0-0 तो ही था प्लान और डिजाइन आपको टोटल खर्चा कितना आएगा तो अगर 10 by 32 का अगर हाउस डिजाइन है तो आपको टोटल खर्चा आएगा 5 से 5.6 लाग तक आपको खर्चा आजाएगा तो ही था प्लान और डिजाइन 3D 2D आपको पसंद आए तो लाइक और शेर कर द तो थैंक यू वाचिंग इस वीडियो